आरआरबी की तैयारी के साथ साथ आपको इन टेन क्रुशियल पॉइंट पे फोकस करना है, वरना आपका आरआरबी बनने का सपना चूर चूर हो सकता है और आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। पहले पॉइंट की मैं बात करता हूं तो आपका एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुका है आज से ही और उनतीस अगस्त दो हज़ार चौबीस उसका क्लोजिंग डेट है। तो आपके पास जो डिग्री आने वाली है उसका जो डेट है या तो इससे पहले का मेंशन होना चाहिए या उनतीस अगस्त तक का आपके पास मेंशन होना चाहिए। अगर उनतीस अगस्त के बाद का आपके पास आपकी डिग्री पे मेंशन होता है डेट, तो वह आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। दूसरे पॉइंट पे मैं बात करता हूं तो आपके पास मेडिकल पैरामीटर, आप जो भी पोस्ट आप सिलेक्ट करते हो तो उसमें मेडिकल पैरामीटर देख लीजिएगा कि इस पोस्ट के लिए मैं एलिजिबल हूं या नहीं हूं। अगर जिस बच्चे को नहीं पता कि सर मेडिकल पैरामीटर कैसे चेक करना है तो आप हमारे लाइव सेक्शंस में जाइएगा, हमारे चैनल को विजिट करके लाइव सेक्शंस में जाओगे तो वहां पे ये रविंद्र सर का आपको वीडियो मिलेगा, तो उसमें सारे मेडिकल पैरामीटर आपको बताए हैं कि आप कौन कौन सी पोस्ट के लिए एलिजिबल हो, OTHERWISE आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तीसरे पॉइंट की मैं बात करता हूं तो यहाँ पे आपके पास अगर एक से ज्यादा आरआरबी की पोस्ट के लिए आप अपना फॉर्म डालते हो तो भी आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। फोर्थ पॉइंट की मैं बात करता हूं तो आपके पास जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स में नाम है, टेंथ की मार्कशीट में, ट्वेल्थ की मार्कशीट में और आपकी डिग्री में जो भी नाम है वही नाम आपको वहां पे फिलअप करना है। अगर आपने गलत इंफॉर्मेशन दी तो भी आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अगर अगले पॉइंट की मैं बात करता हूं तो जो भी बच्चे सिग्नेचर अपलोड करते हैं तो वो आपके पास कैपिटल लेटर में कई बच्चे कर देते हैं, कैपिटल लेटर में ए फिर बी फिर सी फिर डी, इस तरीके से आप अपलोड करते हो तो वो फॉर्म आपके आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा, क्योंकि सिग्नेचर जो आपको अपलोड करना है वो डिसकंटिन्यू मोड में नहीं करना, कंटिन्यू मोड में करना है। जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे सिग्नेचर बताया है, इस तरीके से आपका कंटिन्यू आपका सिग्नेचर होना चाहिए, तभी आपका फॉर्म एक्सेप्टेबल होगा, OTHERWISE आपका रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अगर सिक्स पॉइंट की मैं बात करता हूं तो यहाँ पे जो भी अगर जो बच्चा सेंट्रल और स्टेट में एम्प्लॉय है, नौकरी करता है, तो वहां से एन ओ सी ले लीजिएगा। अगर आपको एन ओ सी नहीं मिलती है तो भी आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अगर सेवन पॉइंट की मैं बात करता हूं तो बेटा जो भी फॉर्म आपका निकला हुआ है उसमें फीस सबमिट कर दीजिएगा, जो भी वो फीस मांग रहा है वो आप फीस सबमिट कर दीजिएगा। अगर आप फीस सबमिट नहीं करते हो तो भी आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अगर एट पॉइंट की मैं बात करता हूं तो जो भी आपके पास कैटेगरी सर्टिफिकेट है अगर वो एक्सपायर हो चुका है, आप उनतीस अगस्त के बाद, जैसे कि आपने देखा क्रुशियल डेट हमारे पास कितना है उनतीस अगस्त, अगर उनतीस अगस्त के बाद का आप कैटेगरी सर्टिफिकेट अपलोड करते हो या उसका यूज करते हो तो भी आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। आपको जो certificate category S C S T O B C का जो भी यूज करना है वो उनतीस अगस्त से पहले का ही यूज करना है। हमारे पास टेन पॉइंट की बात करता हूं, यूज ऑफ अनफेयर प्रैक्टिसेस। अगर आप एग्जाम में चीटिंग करते हो या आपने जो भी इंफॉर्मेशन दी है, जो भी आपने डाटा डाला है, अगर आपका फेक डॉक्यूमेंट्स है तो आप फिर भी आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। ठीक है, तो ये सारी चीजें आप ध्यान रखिएगा। आज से आपका फॉर्म स्टार्ट हो चुका है। फिर भी अगर कोई भी डाउट है, कोई भी प्रॉब्लम है तो आप डेफिनेटली कमेंट कर दीजिएगा। और आप आरआरबी की तैयारी कर रहे हो तो हमसे जुड़िएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आपकी क्लासेस electrical की इसी चैनल पे आपकी स्टार्ट हो चुकी है और टेलीग्राम चैनल का लिंक नीचे है, सारे बच्चे ज्वाइन कर लीजिएगा। और सार masterplus education का एप्लीकेशन सभी बच्चों के मोबाइल में होना चाहिए। चलेगा, thank you, take care, love you and good bye.